नमस्कार दोस्तों, क्या आप दुनिया के बिगेस देशों के बारे में जानने के लिए तैयार हैं? चलिए, सीट बेल्ट बांध लीजिए, क्योंकि आज हम आपको दुनिया के टॉप टेन बड़े देशों की सैर करवाने जा रहे हैं। हमारी यात्रा शुरू होती है, नमबर टेन से, अलजीरिया से। बिगेस देश बनाता है। अगला नमबर सेवन पर है, भारत, मेरा देश, 3.29 मिलियन वर्ग किलोमीटर के एक शेत्रफल में फैला भारत संस्कृतियों, भाशाओं और भूदरिश्यों का एक जीवन्त मौजक है। उत्तर में हिमलेयाज और साउथ में ट्रॉपिकल समुद्र तटों के साथ, भारत की विविधता वास्तव में मनमोहक है। नमबर 6 पर आते ही हम आस्ट्रेलिया पहुँच जाते हैं। संबा की ताल और कार्नेवल इस हरे भरे जीवन्त देश की सिर्फ जलक भर है। अब टॉप 4 में प्रवेश करते हुए हम चीन पहुँचते हैं। यह प्राचीन सभ्यता जो अब एक ग्लोबल सूपर पावर बन गई है लगभग 9.6 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। महान दीवार से लेकर शैंहाई की व्यस्त सडकों तक चीन इतिहास और भविश्य का संगम है। नमबर 3 पर हम पहुँचते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका। 9.83 मिलियन वर्ग किलोमीटर के क्शेत्रफल के साथ यह देश विविधता और अवसरों का प्रतीक है। नमबर 2 पर है कनाडा 9.98 मिलियन वर्ग किलोमीटर के क्शेत्रफल के साथ यह देश अपनी प्राकृतिक सुन्दरता और सांस्कृतिक विविधता के लिए जाना जाता है। रॉकी परवत से लेकर टोरंटों की हलचल भरी सडकों तक कनाडा में हर किसी के लिए कुछ न कुछ है। और अंत में नमबर 1 पर है रूस 17.1 मिलियन वर्ग किलोमीटर के क्शेत्रफल के साथ यह दुनिया का सबसे बड़ा देश है। साइबेरिया की ठंडी बरफीली भूमी से लेकर मौसको की जीवन्त सडकों तक रूस की विशालता और विविधता अद्वितिय है। तो दोस्तों ये थे दुनिया के टॉप 10 सबसे बड़े देश। उम्मीद है आपको यह यात्रा पसंदाई होगी। धन्यवाद और अगली बार फिर मिलेंगे एक नई यात्रा के साथ। तो दो नई यात्रा के साथ।